आप सभी को मेरा प्रणाम। आज श्री सद्गुरु सिद्धारूढ़ महास्वामी जी के दिव्य लीला के बारे में जानेंगे। सद्गुरु श्री सिद्धारूढ़ महास्वामी जी का अपने दिव्य जीवन साधन में अनेक प्रकार की घटनाएँ घटी थी। उन्होंने इन घटनाओं को अपनी लीलाओं से चमत्कारी बनाया है। इसमें गुडगुंटी पुण्य क्षेत्र में अपने गुरु श्री गजदंड महास्वामी जी के सानिध्य में चौदह साल घोड़े के सेवा करते हुए मौन होकर गुरुकुल में पीछे बैठकर गुरु के ज्ञान को ग्रहण किए। इस मठ में महान मेधावी सकल शास्त्र पारंगत श्री सुब्बैया शास्त्री जी गुरुकुल में गुरु के पास शास्त्रार्थ के लिए आए थे। गुरु श्री गजदंड महास्वामी जी ने अपने शिष्यों को शास्त्रार्थ के लिए कहा। तब श्री सुब्बैया शास्त्री जी प्रश्न पूछना आरंभ की। उस समय परंतु कोई शिष्य उन प्रश्नों का उत्तर नहीं दे पाया। तब उसी समय श्री सिद्धारूढ़ जी ने उनके प्रश्नों का उत्तर दिया। यह देखकर गुरु श्री गजदंड महास्वामी जी ने उनके अद्भुत ज्ञान को देखकर खुशी होकर, आप आज से सिद्ध नहीं है, सिद्धारूढ़ हो, ये हमारा आशीर्वाद है। आप इस ज्ञान को लोक कल्याण के लिए प्रकाशित करें। इसी अवसर पर श्री सुब्बैया शास्त्री जी भी श्री सिद्धारूढ़ महास्वामी जी से कहा, आप मेरा भी मार्गदर्शन करिए। श्री सिद्धारूढ़ महास्वामी जी ने सुब्बैया शास्त्री जी को कहा, आप महान शास्त्रों के पंडित, सकल वेदोपनिषद में निपुण है, परंतु आपका उस ज्ञान का अहम भाव है, इसलिए आप इस जन्म में मुक्त नहीं हो सके। आप अगले जन्म में हमारा सानिध्य में रहकर मेरे द्वारा दिया गया प्रवचन और सकल शास्त्रों के भाष्य लिखने वाले हैं। इसी प्रकार श्री सिद्धारूढ़ महास्वामी जी के आज्ञा अनुसार श्री सुब्बैया शास्त्री जी ने पुनर्जन्म में उनके शिष्य हुए श्री शिवपुत्र महास्वामी जी रूप में आए थे। ये श्री सिद्धारूढ़ महास्वामी जी का दिव्य दृष्टि का ज्ञान का प्रभाव है। श्री सिद्धारूढ़ महास्वामी जी समस्त भारत में धर्म संस्कृति प्रचार प्रसार के लिए धर्म परिक्रमा यात्रा करते हुए कर्नाटक में पहले गरगद श्री मडिवालप्प महास्वामी जी के पास आए थे। स्वामी जी के बाह्य दृष्टि नहीं थे, परंतु उन्होंने काशी में रहकर सकल वेदोपनिषद का ज्ञान की प्राप्ति की थी। इनकी विद्वत्पूर्ण ज्ञान राज्य में प्रसिद्ध थे। उस समय मैसूर के महाराजा जयचामराजेंद्र वडेयर ने हर साल मैसूर में वेदांत परिषद गोष्ठी और सभा की आयोजन करते थे। राष्ट्र के अनेक संत महात्मा विद्वान पंडितों को आमंत्रित करते थे।
एक बार गरगद श्री मडिवालप्प महास्वामी जी को मैसूर महाराजा ने बुलाकर इनके वेदांत सिद्धांत तत्वज्ञान को ज्ञान देखकर और सुनकर मैसूर महाराजा ने स्वामी जी को निजगुण षटशास्त्र का प्राचीन लिपि को उपहार रूप में दे दिया। श्री मडिवालेश्वर महास्वामी जी अपने आश्रम में पवित्र इस ग्रंथ को रखे थे, क्योंकि इस पवित्र ग्रंथ की अंतर्गत क्या है उनको भी समझ में नहीं आए थे। श्री मडिवालेश्वर महास्वामी जी ने श्री सिद्धारूढ़ महास्वामी जी से उस ग्रंथ के अंतर्गत विशेष ज्ञान को बताने के लिए कहा। श्री सिद्धारूढ़ महास्वामी जी ने अपने दिव्य दृष्टि से इस कठिन पवित्र ग्रंथों को सरल सुंदर भाष्य में समझाया। तब श्री मडिवालेश्वर महास्वामी जी उस पवित्र ज्ञान को पाकर हर्षोल्लास से उस ग्रंथ को सिर पर रखकर नाचने लगे और कहने लगे, यह ज्ञान मुझे पहले प्राप्त हो जाता तो ज्ञान प्राप्ति के लिए मैं काशी में नहीं जाता। इसमें सकल वेद शास्त्र उपनिषत्तु और वेदांत सिद्धांत नीतिशास्त्र सभी प्रकार की ज्ञान समाहित है। इसीलिए आप इस श्री निजगुण तत्वशास्त्र ग्रंथों को राज्य और राष्ट्र में जिज्ञासों को आध्यात्मिक प्रवचन के द्वारा प्रचार प्रसार करो, ये हमारा इच्छा है। श्री सिद्धारूढ़ महास्वामी जी निजगुण षटशास्त्र परमार्थ प्रकाश के तिरसठ पुरातन ग्रंथों के बारे में आध्यात्मिक प्रवचन निरंतर करते थे। राष्ट्रभक्त महान मेधावी भगवद्गीता के तीसरा अध्याय कर्मयोग के बारे में बहुत सरल सुंदर भाष्यकार बाल गंगाधरनाथ तिलक जी ने अद्वैत सार्वभौम चक्रवर्ती ज्ञाननिधि श्री सिद्धारूढ़ महास्वामी जी के दर्शन के लिए आए थे। महान क्रांतिकारी बाल गंगाधरनाथ तिलक जी ने गीता के कर्मयोगा और ज्ञान योग पर गहराई से अध्ययन के लिए श्री सिद्धारूढ़ स्वामी जी से संवाद किए। स्वामी जी ने उन्हें ज्ञान और कर्मयोग का सही अर्थ समझाया। तब तिलक जी ने कहा, इस ज्ञान को पाकर मेरा द्विज जन्म होकर वह मुक्त हुए। ये स्वामी जी का ज्ञान का प्रभाव है। श्री सिद्धारूढ़ महास्वामी जी का परम शिष्य श्री गुरुनाथारूढ़ महास्वामी जी थे। इन्होंने मौन योगी, ध्यान योगी, स्थितप्रज्ञा अवस्था में रहते थे। जैसे एक बार एक सभा में मंच पर बैठे थे, उस समय एक बिच्छू ने पीठ पर टंक मार दिया, परंतु वह अपनी मौन अवस्था में रहे, परंतु अपने मौन अवस्था में बने रहे। ये सब श्री सिद्धारूढ़ महास्वामी जी का दिव्य आध्यात्मिक शक्ति का लीला है। आज का विषय संपन्न हुआ।